इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ अपने मोबाइल में share me app को कैसे download करते हैं। अगर दोस्तों आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन है और आप उसमें share me app को इंस्टॉल करना चाहते हैं, download करना चाहते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है कि share me app को हम कैसे download कर सकते हैं, कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो share me app को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना और download करना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप कैसे download कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको download करने नहीं आएगा तो मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक अपने Telegram चैनल में दे दिया है, जहां से आप जो है डायरेक्ट उस एप्लीकेशन को download कर सकते हैं। Then बात कर लेते हैं अब download कैसे और कहां से किया जाएगा। सबसे पहले आपको यहां पर क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। प्ले स्टोर आप जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आता है। प्ले स्टोर जो है हर एक फ़ोन में होता है, तो इसे आपको खोल लेना है। जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का पेज मिलेगा, ऊपर में सर्च का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन खुल जाता है और यहाँ पे आपको सर्च करना है share me. कुछ इस तरीके से आपको share me यहाँ पर सर्च करना है और यहाँ पर इसे सर्च कर देना है। जैसे ही share me आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर जो ये share me एप्लीकेशन दिख रहा है, यही एप्लीकेशन रियल है share me का, जैसे कि आप देख सकते हैं। रेटिंग की बात करें तो 4 पॉइंट रेटिंग 5 है इसका और यहाँ पर 32 एम बी का ये एप्लीकेशन है। डाउनलोडिंग की बात करें तो 100 करोड़ प्लस जो है ये डाउनलोडिंग है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके बाद अपने फ़ोन के अंदर इसे download करने के लिए आपको इंस्टॉल वाला बटन दिया जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इंस्टॉल के बटन पे आप क्लिक करते हैं तो ये जो एप्लीकेशन है आपके मोबाइल के अंदर download होना स्टार्ट हो जाएगा, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर ये थोड़ी ही देर में आपके फ़ोन के अंदर जो है यहाँ पर चलना भी स्टार्ट हो जाएगा। एंड इस एप्लीकेशन की मदद से आप एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में किसी भी प्रकार का वीडियो, गाना, ऑडियो या फिर दोस्तों इमेज, जो भी नंबर वगैरह जो भी आप सेंड करना चाहते हैं वो इससे आप कर सकते हैं। एंड वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।